प्यार साथी नमस्कार एक बार फिर स्वागत आपका चैतने स्टेडी में जैसे कि आपको ये पता है कि सीटेट 2020 का जो है नोटिफिकेशन आ चुका है उसके लिए मैंने एक पोस्ट अपने चैनल के माध्यम से अपलोड की थी ठीके तो उसके बारे में अभी हमां कुछ दिस प्राने अभी अर्थी हैं वो इसकी सारी जानकरी लगवग जानते ही हैं तो इसकी जो सीटेट के लिए जो ऑनलाइन आवेदन है वो आज से होगा केंदरी मात्मिक सिक्षा पूरड की ओर से केंदरी अध्यापक पातरता परिच्छा सीटेट में दो बारियों में पेपर हो होंगे फुल 15 भासाओं में से अभियर्थियों को कोई दो भासाय लेना आनिवारे होगा पांच जुलाई को होने वाली इस परिच्छा के लिए और लाइन आवेदन की शुक्पिरिक्रिया सुक्रवार से ही शुरू हो रही है CBSE की ओर से कक्षा 1 से 5 भी तक कक्षा और कक्षा 6 से 8 भी तक के सिख्छकों की पातरता सुनश्चित करने के लिए सीटेट का आयोजन किया जाएगा CBSE दोहरा सीटेट को लेकर विस्तरत सूचना बिलेटन जारी कर दिये गया है इसके अनुसार 5 जुलाई दो बारियों में इस परिक्षा का आयोजन होगा पहला पेपर कक्षा 1 से 5 भी तक के सिख्षकों के लिए ठीक है और दूसरा पेपर जो है हमारा 6 से 8 तक के लिए होगा ठीक है पेपर जो टाइम में होगी हमारी वो डाही घंटा होगी इस तरह होंगो 3170 परिशन Child Development and Pedagogy 30 परिशन 30 अंक भासा 1 जो हमें आनिवार रूप से लेना है 30 परिशन 30 अंक भासा 2 आनिवार 30 परिशन 30 अंक और गड़े 30 परिशन 30 अंक और पर्यावर्र अध्यन यह भी 30 परिशन 30 अंक इसका पेपर 2 है कप्छा 6-8 तक के लिए धाई घंटे का पेपर होगा इसमें भी कुल 150 अंक होंगे और 150 ही प्रिशन पूछे जाएंगे इसमें क्या क्या पूछे जाएगा हमसे इसमें Child Development and Pedagogy 30% 30 अंक इसमें भासा प्रत्धम जो अनिवारे रूप से होगी 30% 30 अंक भासा दित्ये अनिवारे 30% 30 अंक और उसके अलावा गड़ित और विज्ञान हमसे पूछा जाएगा जिसमें की 60% 60 अंकों के होंगे ठीक है अगर आप Social Studies ये Social Science के श्टुएंट है तो 60% 60 अंक जो है आपको Social Studies Social Science के सिख्षकों के लिए यहां देखिए 15 भासा हैं जो है कौन कौन सी है आप इन्हें देख लीजिए 15 भासा हमारी है CBSC की ओर से जारी भासा सूशी के अनुसार अंग्रेजी, हिंदी, अस्मी, बंगाली गेरो, कुजराती, कन्नर, खासी, मल्यालम, मरीपुरी, मराठी, मिजो, नेपाली, उडिया, पंजाबी, संस्क्रित, तमिल, तेलुग, तिब्वती और उर्दु में से कोई दो भासा लेनी होंगी 112 शहरों में इसका आयोजन होगा CBSE की ओर से पूरे देश में 112 सहरों में 20 भासाओं में से CETAT का आयोजन किया जाएगा अभिहरती केबल CETAT की वेफसाइट के माधियम सही ऑनलाइन आवेजन जमा करने की अंतियमति थी 24 फरवरी है, 27 फरवरी को साले 3 वज़े तक शुल्क जमा करना होगा देगे दोस्तों यहाँ important बात है परिख्या सुल्क सामाने और OVC के अभिहरती केबल एक पेपर के लिए 1000 रुपे और दोनों पेपर के लिए 1200 रुपे सुल्क जमा करेंगे SC, ST वा विकलांग अभिहरती केबल एक पेपर के लिए 500 रुपे और तोनों पेपरों के लिए 600 रुपे जमा करेंगे दोस्तों यह तो रही हमारी CT8 की पेपर से समझे कुछ जानकारी ठीक है इसके लाबा इसका जो फॉर्म है ठीक है और इसका एडमिट कार्ड है और इसका जो सिलेवास है और हम आगे डिसकस करेंगे आने वाली और वीडियो में और अब परेड़े जो है बालबिकास और उसके लाबा अन्य जो बिसे हैं उनकी भी यहाँ आपको पढ़ाई होगी कुछ-कुछ पिर्शन जो महत्पूर होंगे वो यहाँ पर आपको बताए जाएंगे ठीक है आप चैनल को सबस्क्राइब कर लें और मिलते हैं आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार